जीनतमान का नाम सुनते ही दिमाग में एक ऐसी अधाकारा की तस्वीर आती है जो फिल्म इंडस्ट्री में कई सालों तक अपनी अधाकारी के साथ अपनी खूबसूरती और ग्लैमबर से भी राज करती रही थी जीनतमान ने अपने समय में बॉलिवूट के सबी बड़े तारो जैसे अभी तब चनवी नूद खन सत्रोगन सिना धर्मेंद आदी के साथ काम किया था 1985 में जीनतमान ने मजहर खान से शादी रचाली थी जिनसे उन्हें दो बेटे हैं आप अभी नेतरे के बारे में तो सब कुछ जानते हैं पर क्या आप इनके बेटे के बारे में जानते हैं कि वो कौन है क्या करते हैं और कैसे नजर आते हैं जानते हैं आज की हमारी इस वीडियो में साल 1985 में जीनत अमान ने महजर खान से शादी रचाली थी जिन से हुने जहान और अजान खान नाम के दो बेटे हुए पात करें उनके बेटे जहान खान की तो जहान खान पेशे से एक म्यूजिक कंपोजर और एक्टर है एक संगीतकार के रूप में जहान ने फिल्म में अपनी पारी की शुरुवात की थी कपिल शर्मा की फिल्म लव इस लव में जहान ने कंपाल का म्यूजिक दिया था जाहन खान अपनी मा से बेहत प्यार करते हैं और उनकी भी तस्वीर अपने इंस्ट्राग्राम पर शेयर करते रहते हैं कुछ समय पहले जाहन ने मा जीनत अमान की एक फोटो को अपने इंस्ट्रा हैंडल पर शेयर किया था जिन से एक्टरस का केवल बैग दिखाई दे रहा था इस तरफ सीर को लोगों ने खुब पसंद किया था साथ ही ये देख कर भी हैरान रह गए थे कि जीनत अमान के बेटे इतने बड़े हो चुके हैं तो कैसे लगे आपको जीनत अमान के बेटे जहन खान हमें कमेंट कर जरूर बताएं साथ ही ऐसी ही तमाम जानकारी से जुड़े रहने के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ